सभी स्टूडेंट को बताना चाहता हूँ, इस समय सबसे बड़ी भर्ती, सबसे बड़ी अपडेट जो है ब्रेकिंग न्यूज़ आप सभी स्टूडेंट के लिए आ रहा है। जी हाँ, छत्तीसगढ़ में जो है ग्राम सेवक के 12,800 पोस्ट निकल कर आया है और ये सबसे बड़ी भर्ती है। तो जो भी स्टूडेंट छत्तीसगढ़ में ग्राम सेवक बनना चाहते हैं, ग्राम सेवक के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोस्ट है। आप सभी को मैं बता देना चाहता हूँ कि ग्राम सेवक आप ऐसे काफ़ी स्टूडेंट हो गए और जो बीएससी एग्रीकल्चर करते हैं, बीएससी एग्रीकल्चर करने वाले हर एक स्टूडेंट यही सोचते हैं कि कब आखिरकार जो है छत्तीसगढ़ में ग्राम सेवक का वैकेंसीज निकल कर आएगा। और जो बी का BA bachelor of engineering course करते हैं, बीटेक करते हैं, उन स्टूडेंट के यही ड्रीम्स होता है कि कब जो है ग्राम सेवक का भर्ती निकल कर आए, क्योंकि इसमें ग्राम सेवक वही स्टूडेंट फॉर्म फिलअप कर सकता है, ग्राम सेवक वही स्टूडेंट बन सकता है जो कृषि विभाग से बिलोंग करता है, और चाहे बीई किया हो या फिर बी या फिर बीटेक किया। तो इस समय जो है ग्राम सेवक के 12,800 पोस्ट सबसे बड़ी भर्ती हैं, सबसे अच्छा सुनहरा अवसर है, सबसे अच्छा मौका है। तो जो भी स्टूडेंट छत्तीसगढ़ में cg Vyapam government job vacancies exams की तैयारी कर रहे हैं, भर्ती परीक्षा एग्जाम्स की प्रिपरेशंस कर रहे हैं, आप सभी स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको मैं बताना चाहता हूँ कि ग्राम सेवक बनने के लिए क्या क्या ज़रूरी है, कौन से क्वालिफिकेशंस। तो ग्राम सेवक बनने के लिए सबसे पहले तो आपका जो है ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए, ट्वेल्थ पास आउट होना चाहिए। बारहवीं पास के बाद आपका जो है स्नातक कंप्लीट होना चाहिए, ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट होना चाहिए। बिना ग्रेजुएशन कंप्लीट किए आप जो है ग्राम सेवक के 12,800 पोस्ट के लिए बिल्कुल भी आवेदन नहीं कर पाएंगे। ग्रेजुएशन जो है कंपलसरी है, सो ग्रेजुएशन तो कंप्लीट आपका होना चाहिए। साथ में रोज़गार पंजीयन होना चाहिए। काफ़ी स्टूडेंट होते हैं जो रोज़गार पंजीयन नहीं कराते हैं। आपको बताना चाहता हूँ कि रोज़गार पंजीयन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आपका रोज़गार पंजीयन नहीं हुआ है तो रोज़गार पंजीयन करवा लीजिए। अगर रोज़गार पंजीयन का रिन्यूअल का डेट आ चुका है तो रिन्यूअल करा लीजिए, क्योंकि बिना रोज़गार पंजीयन के आप आवेदन नहीं कर पाएंगे। और 12,800 पोस्ट अपने आप में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपको सिर्फ काम करने की देरी है, आपको सिर्फ वर्क करने की देरी है। अगर आप अच्छे से वर्क करते हैं, अच्छे से प्रिपरेशंस करते हैं, अच्छे से तैयारी करते हैं, तो इसमें आपको कामयाबी, इसमें आपको सफलताएं जो है अवश्य रूप से देखने को जो है मिलेगा। और सभी चीज़ें सफलता मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, ये सभी चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपके काम के ऊपर ही डिपेंड करता है, आपके मेहनत के ऊपर डिपेंड करता है, आपके हार्ड वर्क के ऊपर डिपेंड करता है। और जितना ज़्यादा आप, मैं तो यही चीज़ बोलता हूँ कि जितना ज़्यादा आप हार्ड वर्क करोगे ना और जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे, उतने ही ज़्यादा आपको कामयाबी, उतनी ही ज़्यादा सफलता है, उतनी ज़्यादा शोहरत, उतनी ज़्यादा बुलंदी आपको जो है मिल पाएगा। बिल्कुल भी ये मत सोचो कि यार मुझे अभी कामयाबी मिल रहा है या फिर नहीं, मुझे कामयाबी मिल पाएगा भी या नहीं मिल पाएगा। मैं तो यही चीज़ बोलता हूँ कि आप अपना काम कीजिए। जब आप हंड्रेड परसेंट काम करोगे ना, हंड्रेड परसेंट हार्ड वर्क करते जाओगे, मेहनत करते जाओगे, तो ये देखना कि आपको आपके मेहनत का फल, आपको मेहनत का रिज़ल्ट जो है बेस्ट होने वाला है और आपको आपके मेहनत का रिज़ल्ट जो है अवश्य रूप से मिलेगा। भले ही थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन आपको वो कामयाबी जो है ज़रूर मिलेगा।
<clears throat> सो अच्छे से मेहनत ज़रूर करना। देखिए, तू अपनी खूबियाँ ढूंढ, खामियाँ निकालने के लिए लोग हैं ना। अगर रखना है कदम तो आगे रख, पीछे खींचने के लिए लोग हैं ना। सपना देखना है तो ऊंचा देख, नीचा दिखाने के लिए लोग हैं ना। तू अपने अंदर जुनून की चिंगारी भड़का, जलने के लिए लोग हैं ना। प्यार करना है तो खुद से कर, नफरत करने के लिए लोग हैं ना। तो कुछ करके दिखा दुनिया में, तालियां बजाने के लिए लोग हैं ना। आप अपनी ज़िंदगी में कुछ भी कर सकते हो, आप बहुत ज़्यादा आगे जा सकते हो, अपने सभी ड्रीम्स को पूरा कर सकते हो। बस अपने आप को अच्छे से प्रेजेंट करना है, खुद के ऊपर बिलीव करना है। यदि आपको अपने आप पर भरोसा होगा, खुद के ऊपर बिलीव होगा, तो कितना भी कोई भी चीज़ इम्पॉसिबल सा क्यों ना हो, वो सभी चीज़ें पॉसिबल सा लगने लगता है, वो सभी चीज़ें आपको जो है आसान सा लगने लगता है अगर हम मेहनत करेंगे तो। वरना अगर हम मेहनत नहीं करेंगे तो कितना भी आसान से चीज़ें क्यों ना हो, वो भी चीज़ें आपको जो है इम्पॉसिबल सा लगने लगता है। वो भी चीज़ें आपको लगेगा कि यार ये चीज़ें मुझसे नहीं हो पाएगा, बहुत ज़्यादा मुश्किल है ऐसा। लेकिन जब आप काम करते जाओगे, मेहनत करते जाओगे ना, तो वो भी चीज़ें कितना भी मुश्किल चीज़ क्यों ना हो, आपको आसान सा लगने लगता है। इसलिए काम करना ज़रूरी है। सबसे ज़्यादा मेन दिक्कत मेन है आपका काम करना, आपका हार्ड वर्क करना। और जितना ज़्यादा आप हार्ड वर्क करोगे, उतने ही ज़्यादा आप अपनी ज़िंदगी में भी आगे बढ़ पाओगे। अगर आप मेहनत ही नहीं करोगे, अगर आप काम ही नहीं करोगे और सिर्फ कामयाबी के सपने सजा बैठे रहोगे, सिर्फ कामयाबी के सपने देखोगे, तो मैं आपको बो आपको बता देना चाहता हूँ कि सिर्फ कामयाबी के सपने देखने से ना कामयाबी नहीं मिलता। उन सपनों को पाने के लिए, उस कामयाबी को पाने के लिए आपको हर एक रोज़ जो है मेहनत करना होता है, तैयारी करना होता है। और जितना ज़्यादा आप मेहनत करोगे ना, तैयारी करोगे, उतने ही ज़्यादा आप अपनी ज़िंदगी में जो है आगे बढ़ पाओगे। और बिना मेहनत किए कुछ भी हासिल नहीं होगा। आज आपको कामयाबी भले ही ना मिले, आज भले ही आप सक्सेस ना हो, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आने वाले समय में या आगे आपको कामयाबी नहीं मिलेगा। आने वाला समय आज से कहीं ज़्यादा बेहतर होगा। हर एक समय एक जैसा नहीं होता, हर एक परिस्थिति एक जैसा नहीं होता। कभी भी आपका परिस्थिति बदल सकता है, कभी भी आपका समय बदल सकता है। बस उस समय के लिए हमें थोड़ा सा वर्क वर्क करना, हमें उस समय के लिए थोड़ा सा काम करते रहना। और जितना ज़्यादा आप काम करोगे ना, उतना ही ज़्यादा आप अपनी ज़िंदगी में भी आगे बढ़ पाओगे। इसलिए काम करना ज़रूरी है, मेहनत करना ज़रूरी है। और मेहनत किए बगैर परिणाम के बारे में बिल्कुल भी मत सोचो। आप बिल्कुल भी ये मत सोचो कि यार मुझे कामयाबी मिल पाएगा या फिर नहीं मिल पाएगा, क्योंकि जब भी आप कुछ नया करने की कोशिश करते हैं ना, नया करने की सोचते हैं, लोग आएंगे, लोग बोलेंगे कि तुझसे नहीं हो पाएगा, तेरे जैसे तो बहुत देखे हैं। बहुत से लोग होते हैं जो आपको हर एक वक्त जो है गिराने की कोशिश करते रहते हैं और वो चाहते हैं कि ये कभी आगे मत बढ़ पाए। लेकिन आपको अपने आप पर भरोसा होना चाहिए, आपको अपने आप पर बिलीव करना है। यदि खुद के ऊपर आपको बिलीव होगा, खुद के ऊपर भरोसा होगा, तो यकीन मानिए आपको ज़िंदगी में आगे कामयाबी जो है डेफिनेटली जो है मिल पाएगा।
सो जितना ज़्यादा आप वर्क कर सकते हो उतना ज़्यादा जो है वर्क कीजिए, जितना ज़्यादा हो सके जो है मेहनत करना, हार्ड वर्क करना। और बिना मेहनत के किसी भी तरह से कामयाबी, बिना मेहनत के किसी भी तरह से सक्सेस आपको नहीं मिलने वाला। इसलिए काम करना ज़रूरी है, मेहनत करना ज़रूरी है। और ये बिल्कुल भी मत सोचो कि यार मुझे सक्सेस मिल पाएगा भी या फिर नहीं मिल पाएगा। आपको डेफिनेटली सक्सेस मिलेगा। <clears throat> आप उस सक्सेस के काबिल हैं, आप उस सक्सेस के लायक हैं। बस अपने आप पर भरोसा करना होगा, अपने आप पर बिलीव करना होगा। और जितना ज़्यादा आपको अपने आप पर भरोसा होगा, जितना ज़्यादा खुद के ऊपर बिलीव होगा, जितना ज़्यादा खुद के ऊपर भरोसा होगा, उतने ही ज़्यादा आप अपनी ज़िंदगी में भी आगे बढ़ पाओगे। और बिल्कुल भी ये मत सोचो कि यार क्या होगा, कैसा होगा। मैं कहता हूँ आप तो स्टार्ट तो कीजिए, आप शुरुआत तो कीजिए, भले ही आपको सक्सेस मिले या ना मिले कोई बात नहीं, आप स्टार्ट तो कीजिए। बहुत से स्टूडेंट होते हैं, बहुत से लोग होते हैं जो कुछ करना चाहते हैं ज़िंदगी में, उनका कुछ एम होता है, उनका कुछ बड़ा सपना होता है, लेकिन वो स्टार्ट ही नहीं करते और वो स्टार्ट ही नहीं करते, इसी वजह से उन्हें कामयाबी जो है नहीं मिल पाता। आपको स्टार्ट करना है बिना ये सोचे कि यार मुझे इसमें कामयाबी मिल पाएगा भी या फिर नहीं मिल पाएगा। आप मेहनत करते जाओगे, काम करते जाओगे, तैयारी करते जाओगे, देखना आज भले ही आपको कामयाबी ना मिले, आज भले ही आपको सक्सेस ना मिले, लेकिन आने वाले समय में आपको डेफिनेटली कामयाबी, आने वाले समय में आपको हर एक सक्सेस जो है, प्रसिद्धि जो है मिलने वाला है। बस उसके लिए हमें काम करते जाना। बिना मेहनत किए कुछ भी चीज़ नहीं मिलता और बिना काम किए परिणाम के बारे में बिल्कुल मत सोचो। आप आगे बढ़ो, ज़िंदगी में आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगा, बस मेहनत करते रहना। सो आई होप वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो, पसंद आया हो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना, साथ में बेल नोटिफिकेशंस को भी ऑन करके रख लेना एंड वीडियोस को जितना हो सके शेयर करो। सो थैंक यू, मिलते हैं किसी नए वीडियो में।